लोकसवा चुनाव में पाच चरण के मतदान हो गए हैं और छटे चरण का मतदान 25 मई को होना है देश के जाने माने युवा सामाजी कारेकरता और युवा चेतना मंच के अध्यक्ष रोहिस सिंग देश भर में यात्रा कर युवाओं के रुजहान को समझने की कोशिश कर रहे हैं इसी के तहट प्रयाग राज पहुशने पर उनका अभव विस्वागत किया गया युवा चेतना मंच के अध्यक्ष रोहिस सिंग से वर्तमान राज नेतिक स्थिएओं पर समादाता अभिशेक पांडे ने खास बाचीत की देश के युवा नेता और युवा चेतना के राश्री अध्यक्ष रोहित सिंग जी हमारे साथ बाचीत करने के लिए मौजूद है रोहित जी आप देश भर में चुनाओं के दोरान लगातार भ्रमण कर रहे हैं उत्तर प्रदेश और तमाम जगों पर आप लगातार विजिट कर रहे हैं किस तर्या की स्थितियां आप देख रहे हैं चुनाओं में और जनता का क्या रुजहन आपको नज़र आ रहा है जनता दुखी है पीरित है प्रतारित महसूस कर रही है दुख में है ठगा हुआ महसूस कर रही है किस से विपक्ष में बैथे भरस्ताचारियों से भस्मासुरों से जिन्होंने सत्ता में रहते हुए देश की संपत्ती का बंदर बात किया देश के वैभव को कम करने का सरयंत्रचा और आज सीना चोड़ा करके देश के भूमि पुत्र धरती पुत्र भारत माता के वीर सपूत आधनिय नरेंदर भाई मोदी के सामने बड़ी बात कर रहे हैं देश की जनता पूरी प्रतिबधता के साथ माननिय मोदी जी के साथ किया है विपक्ष के लोगों को अपने परिवार के लोगों से चिंता है उनको देश की संपत्ति को लूतने के अलावा दूसरा कोई काम भी है क्या प्रधान मंत्री ने तो स्पस्त कर दिया मेरे वारिस आप हैं मेरे उत्राधिकारी आप हैं मतलब देमोक्रसी में उनका सब प्रतिसमर्पित है या भाव है देश के प्रधान मंतरी का और विपक्ष के निताओं का नाम उठा के देख लिजे मैं मेरी पतनी मेरा बेता ये सब नहीं तो साला साली सराज बिल्कुल प्रधान मंतरी नरेंद मोदी भी अपने भाष्णों में परिवार वाद पर निशाना स लातते रहें और कहें कि कुछ लोगों की पार्टी है जब जब की बीजेपी की बात की जाए तो उसमें किसी भी युवा कारकरता को हम देखते हैं कि एहम पद भी दे दिया जाता है अभी हमने मद्दपरदेश 36 गड़ में भी देखा था कि मुखमंतरी जो बनाए गए दल की रूप रेखा पर कोई बयान देने का अधिकार मुझे नहीं है लेकिन यह मैं जरूर बोल सकता हूं पुरी जवाब देही और जम्मेवारी के साथ बोल सकता हूं देश का आम नौजवान होने के नाते देश का नागरिक होने के नाते कि देश की आजादी के बाद जो वोट से पैदा होगा लेकिन कॉंग्रेस ने क्या किया परिवारवाद के बीज को पानी और खा दे के बरगत का पेर बना दिया आज देश की जनता उसी परिवारवादी राजनीत के खिलाप प्रधानमंतरी मोधी के साथ खरी है क्योंकि मोधी खेत में खुरपी चलाने वाले किसान और मजदूर की संतानों को समाज के मुख्यदारा से जोडने का प्रियास कर रहे हैं कोई लड़ाई है देश की जनता चुनाओ लड़ रही है राजनतिक दल चुनाओ नहीं लड़ रहे हैं और देश की जनता चुनाओ में अपना पूरा मता अधिकार देश के नवनि काम आपने किया है, समाज के हर वर्ग आपको जानता है, पहचानता है इस तरह की स्थितियां में जब आप पूरप की तरफ गए पश्चिम, उत्तर, दक्षिन कहा जाता है, दक्षिन में भारतियनता पार्टी का उतना होल्ड नहीं रहता है लेकिन जनता का आपका क्या किस तरह की बाते निकल के आ रहे हैं, क्या कोई नाराजगी है आपने देखी या फिर जो महागडबंधन है, निश्यत रूप से आप राजनितिक जो चर्चा है उस पर हम नहीं पूछ रहे हैं, लेकिन आपका क्या मत आपको समझ में आ रहा है, क्या रूज़ान मिल रहा है देखे, देश की जनता मन बना चुकी है, और देश की जनता का स्टैंड बहुत क्लियर है परिवारवादियों को, भरस्ताचारियों को, देश विरोधियों को 2024 के आम चुनाव में देश की जनता 50 सीतों के नीचे समेतने जा रही है बंधा बना के बांधने जा रही है, कहीं कोई लडाई नहीं है चुनाव जनता लड़ रही है, पबलिक लड़ रही है और पब्लिक ये जानती है कि प्रगती मोदी की सरकार में ही होगा अगर इंदी गतबंधन वाले गलती से सपने में भी प्रधान मंत्री बन गए तो देश का जो बुड़ा हाल 57 सालों में उन लोगों ने किया है उससे ज़्यादा बुड़ा हाल सपने में वो भारत का कर तो आपने सुना युवा चेतना के राष्ट्य अध्यक्ष रोहित सिंग का साफतार पर कहना है कि महागडबंधन भले ही लाख दावे करें लेकिन 50 से कम सीटों में सिमट जाई और इस बार का चुनाओ जनता सीधे लड़ ही है और सभी का ये कहना है कि मोदी जी हैं जो कि तीसरी बार भी बन करके आ सकते हैं हाला कि महागडबंधन अलग-अलग जगों पर जाकर के रैली कर रहे हैं उनकी जनसाभा में भी भीड देखने को मिल रही है लेकिन अब देखना ये होगा कि आखिर चार जून को क्या तीसरी बार यानि कि मोदी सरकार हैट्रिक लगा प क्थ CultBooks अजात समय कर जजसे हैं उनकी बारिक रूसे हैं जजसा हैं वे दोगाद़दी कर दूत हैं जनकी कर दोप में जिन wraघई।λιध अड्रा भीण सिर्बदादी कर देखने कि ये उनकी'll भीधन जसे वकी दूलगटले कि पhаешьतुछदी आपर जाम्टक्र चार